नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। वेरी गुड मॉर्निंग। और करंट अफेयर्स की इंग्लिश में की क्लास में स्वागत है आप सभी का। ये पूरी जो क्लास होगी वो इंग्लिश मीडियम के लिए अलग से क्लास रिकॉर्डेड दी जा रही है, हिंदी और इंग्लिश के लिए अलग-अलग। और ये क्लास आप हमारे वेबसाइट www.abhiyaancivilservices.com पर भी पढ़ सकते हैं और डिटेल में जानने के लिए आप वेबसाइट पर जरूर विजिट करें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स की क्लास। इसमें कुछ 10 से 11 आपके न्यूज़ हैं और इन न्यूज़ को कवरेज के लिए आ, हम डिटेल बात करेंगे। कल एक मिस इन्फॉर्मेशन हो गई थी। कल जो है भारत और कुवैत का जो फाइनल था उसको भारत और ओमान लिख दिया गया था, तो उसको मैं करेक्ट कर दूंगा आज और पिन टैग कर दूंगा आपके यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पहली class. Very good morning, good morning. नमस्कार दोस्तों, मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं इस करंट अफेयर्स की इंग्लिश मीडियम की क्लास में। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट क्या है, why it is important, how it is uh, <clears throat> created some data about the FDI and investment roadmap of India towards the global economies. तो चलिए इसमें शुरू करते हैं। In July 2023, the United Nations Conference on Trade and Development, UNCTAD is its uh, acronym, released the Global Investment Report. According to this report, the foreign direct inflows FDI in Asian countries in the year 2022 was 662 billion US dollar. In the year 2021 also foreign investment of the same billion dollar came in Asia. अब ये मतलब समझिए आप कि यहाँ पर कोई भी इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। एशिया के अगर ओवरऑल एशिया की बात की जाए तो कोई भी एफडीआई में इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। But in the year 2022 once again the total global FDI inflows have come down 12% to 1.3 trillion. आपको पता है यहां पर तो कोई इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट नहीं हुआ, लेकिन यहां पर ग्लोबल यानी कि ओवरऑल जितने भी देश हैं वहां एफडीआई का अगर एवरेज निकाला जाए तो वो डाउन हुआ है, वो हुआ है 12%। वो 1.3 बिलियन ट्रिलियन यूएस डॉलर का क्या हुआ है, फॉल हुआ है, यानी कि डाउन हुआ है, यानी कि कमी हुई है। There is a 10% increase in the FDI in India in the year 2022. This is a very good uh, sign for Indian investors. और आउटर इन्वेस्टर्स के लिए भी बहुत अच्छी बात है कि भारत में 10% इंक्रीमेंट हुआ है एफडीआई में। अब ये इसमें कुछ और डेटा है, उसको हम कैसे यूज करेंगे अपने मुख्य परीक्षा में, अपने मेंस के एग्जाम में, अपने प्रीलिम्स के एग्जाम में। In the year 2022 it has increased that 49.3 billion US dollar जो है इंक्रीज किया है 21 से 22 के बीच में।
In the year 2022 China's FDI has increased by half, यानी कि 5% एज कंपेयर टू इंडिया, यानी कि इंडिया के लिए एक अच्छी साइन है। According to the UNCTAD report, India has now become the third largest country to announce new projects globally and the second largest in terms of international projects finance deal through foreign investment. Finance deal के रूप में और न्यू प्रोजेक्ट अनाउंसमेंट के रूप में भारत ने एक लंबी छलांग लगाई है और अपना जो स्थान है, अगर हम अनाउंसमेंट ऑफ प्रोजेक्ट्स ग्लोबली बात करें तो इसमें थर्ड है और सेकंड पोजीशन ये रखता है इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स फाइनेंस डील जो है, जो एफडीआई के थ्रू, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के थ्रू हो रही है। नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं दोस्तों, Threads social media platform, it is in <clears throat> discussion. आप देखते हैं कि आप uh, अभी जो है हाल ही में ट्विटर, ट्विटर को लेकर के बहुत सारी समस्याएं क्रिएट हो रही थी, खास करके जो उसने जो है पेड अपना प्रोग्राम शुरू किया, मंथली पेड जो है ब्लू टिक के लिए, और भी बहुत सारे ऐसे उन्होंने प्रतिबंध लगाए, बहुत सारे ऐसे विचारधाराओं के लोगों को बैन किया, बहुत सारे ऐसे जो है थॉट प्रोसेसेस के लोगों को उन्होंने बैन किया, तो बहुत कंट्रोवर्सी में रहे हैं एलन मस्क। इन्हीं के कंपटीशन में मेटा, मेटा जो कि कौन है, फेसबुक का ही नया नाम है। फेसबुक पहले ये हुआ करता था, अब इसका नाम मेटा हो चुका है। इसी ने लॉन्च किया है थ्रेड। अब थ्रेड होता क्या है, what is thread? When you are going to write on Twitter, you have to write only 120 words allowed in a single tweet, ठीक है। अगर आप सेकंड ट्वीट लिखना है तो you have to create a thread, one oblique two, one oblique two, three, one oblique four, you can write several tweets in threads, this is called thread. अब यहां से ये टर्म जो है क्या किया गया है, चुराया गया है, यानी कि यहीं से ट्विटर के ही एक टर्म से एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है। किसने? मार्क जुकर, जुकरबर्ग की जो कंपनी है वो सोशल, जो कि मेटा, मेटा या फेसबुक हम कह सकते हैं। Threads is a new social media platform. This platform और app is developed by Meta. The platform aims to take advantage of the volatile state of Twitter platform controlled by the Elon Musk. Elon Musk ने इसको कैसे जैसे खरीदा। जैक डॉर्सी का भी अभी कंट्रोवर्शियल एक इन्वेस्ट, एक जो है स्टेटमेंट आया था इससे पहले। तो इस समय ट्विटर को लेकर के भारत में काफी नेगेटिविटी है और नेगेटिविटी के साथ-साथ बहुत सारे इन्होंने नेगेटिव र्यूमर्स भी फैला रखे हैं, विशेषकर एलोन मस्क ने जिस प्रकार से इन्होंने फायरिंग की अपने यहाँ जो है <clears throat> लोगों को हटाया बड़ी बड़ी पोस्ट से, चाहे वो पराग हों, पराग अग्रवाल हों, या आप देखें जैक डॉर्सी ने जैसे इनको सेल किया उसके बाद से विवाद बहुत तेजी से बढ़ा। Like Twitter, it user its users can share short text message that can be liked, replied and reposted. तो ये ट्विटर की तरह होगा, लाइक करने का, रिप्लाई करने का और रीपोस्ट करने का। मैसेजेस अप टू 500 वर्ड्स, यहाँ पर देखिए एक लिमिटेशंस बढ़ा दिया इन्होंने, 500 वर्ड्स जो है बहुत बड़ा एक दायरा दे देते हैं जिससे कि आप मैक्सिमम चीजें इसी में लिख, अब उससे बड़ा आर्टिकल कोई जल्दी पढ़ता नहीं है, तो ये मैक्सिमम जो है 500 वर्ड्स का आप जो है एक थ्रेड बनाकर लिख सकते हैं। हालांकि आप लिखना चाहें तो थ्रेड्स जैसे ट्विटर में चलता है वैसे वहां भी क्रिएट कर सकते हैं। Unlike Twitter, it does not have a direct messaging feature, ये डीएम का ऑप्शन नहीं देता है, बस ये इसकी इसका ड्रॉबैक है। Meta was founded in the year 2004 by Mark Zuckerberg in California. The former name of the Meta is Facebook. ठीक है, तो ये आपको पता ही होगा। तो इसके बारे में Threads Social Media Platform क्या है इसके बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है ना। ये ट्विटर का कॉम्पिटिटर होने वाला है, ठीक है ना। Travel agent association of India TAI, TAI ने एक कॉन्फ्रेंस की है श्रीलंका में और इसके माध्यम से they are creating some positive impact on in Sri Lankan tourism. That's why this news is important for us. We are going to discuss in detail. Let us uh, discuss in detail, doston. Uh, the convention of the Travel Agent Association of India began on 6th July in Colombo, Sri Lanka. This is the 67th convention of Travel Agent Association of India और its headquarters is in Mumbai. तो ये टोटली इंडियन बेस्ड जो है कंपनी है। The conference was inaugurated by the Sri Lankan president Ranil Wickremesinghe. The theme of the convention is crossing borders, changing lives. Crossing borders, changing life, because you know that the uh, uh, most of the uh, Sri Lankan economy dependent on its tourism economy. That's why tourism is very important for the Sri Lankan economy as well as India. The uh, present scenario is that the maximum uh, visitors to Sri Lanka is from India all over the uh, across the world. The conference provided uh, provides valuable business opportunities for the stakeholders in the Indian uh, in the Indian uh, and Sri Lankan travel industry. In the year 2022, most foreigners went to Sri Lanka from tourism only from India. तो सबसे ज्यादा जो है लोग जो है विजिट करने के लिए गए वो भारत से ही गए, और इसका मतलब आपको पता ही है। अभी एक वेब सीरीज आई थी, आपने अगर देखा हो, नाइट मैनेजर 2, तो उसकी पूरी शूटिंग ही मुझे लग रहा है श्रीलंका में हुई है। तो इस तरीके के बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जो भारत जो है एज अ एजुकेशन टूरिज्म के रूप में श्रीलंका में तो नहीं, लेकिन जो हम विजिटिंग टूरिज्म होते हैं उनके लिए काफी प्रमोट किया जाता है श्रीलंका को। Travel Agents Association of India was established in the year 1951. The, its headquarter is located in Mumbai. तो आप इसको याद रखना है। Travel Agent Association of India ने श्रीलंकन इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, टूरिज्म इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। ये कॉन्फ्रेंस कोलंबो में आयोजित किया गया। बस ये आपको ध्यान में रखना है। India's first IIT, India's first IIT abroad, abroad में आप Tanzania, Tanzania you have been listening, Eastern African country. It is a very poor country, but it's uh, uh, there is a uh, two or three islands. Uh, we can we will see in the map. ये हम अगर अफ्रीका का मैप देखते हैं इस तरीके से आप बना सकते हैं और भी ऐसे हो सकता है ये। तो यहाँ पर एक तंजानिया देश है जो कि ईस्टर्न अफ्रीका में पड़ता है और यहाँ पर जंजीबार द्वीप है जो कि आपको <clears throat> इसको लॉन्ग द्वीप के रूप में बोला जाता है, ठीक है ना। India's first Indian Institute of Technology outside India will be open in the African country of Tanzania. This will be set up in Zanzibar, Tanzania. Zanzibar एक आइलैंड है, इसमें ये सेटअप किया जा रहा है। Campus of IIT Madras will be set up in Tanzania. In this context, a MOU, Memorandum of Understanding, has been signed between Indian Foreign Minister S. Jaishankar Prasad and President of Zanzibar Hussein Ali Mwinyi. Tanzania is a country or, uh, in the continent of East Africa. It is, its capital is Dodoma. Lake Victoria is situated between Tanzania, Uganda and Kenya. यहाँ पर Lake Victoria is a very famous and very uh, uh, large lake of uh, Africa. Zanzibar या Zinjibar is a semi autonomous region of Tanzania located in the Indian Ocean. तो ये इंडियन ओशन में पड़ता है, ईस्टर्न अफ्रीका में पड़ता है। साथ ही साथ it is the first IIT campus outside India और अब्रॉड। दोस्तों हमारे कुछ कार्यक्रम चल रहे हैं, कुछ प्रोग्राम चल रहे हैं, उन प्रोग्राम से जुड़ने के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। हमारे Abhiyaan Civil ServicesApp पर जाकर के ये R O R O B E O का जो है हिंदी मीडियम बैच जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं गुरु थर्टी कोड यूज करके। साथ ही दोस्तों यहाँ पर यूपी, UPPSC मेंस का हमारा 75 डेज का क्रैश कोर्स चल रहा है जो कि 3735 में ही आप ले सकते हैं, जो कि फीस बहुत कम है, 2-3 दिनों के लिए रहेगा, रामबाण बैच है। साथ ही दोस्तों हमारा एक वीकली आंसर राइटिंग कोर्स शुरू हो रहा है, चल रहा है। वीकली आंसर राइटिंग कोर्स जो है वो एसे राइटिंग कोर्स जो है वो 1050 में मात्र मिलेगा आपको, 25 से अधिक क्लासेज इसमें मिलेंगी। साथ ही दोस्तों एक हमारा हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों का ही सार्थक टेस्ट सीरीज चल रहा है, लेकिन मॉडल आंसर हमारी जो है वो हिंदी में दिए जाते हैं, आप जो है इससे जुड़ सकते हैं। इसकी फीस मात्र पच्चीस सौ चौदह रुपये है। साथ ही दोस्तों हमारा एक फाउंडेशन बैच का है जिसमें कंप्लीट आपकी प्री मेंस इंटरव्यू सारे जीएस आपके ऐसे हिंदी सबको जो है कंप्लीट करके एक बैच बनाया गया है डेढ़ साल का आपका, जिसमें आप पाँच हज़ार एक सौ तीस रुपये पे कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं JIMEX, Japan India maritime exercise. This is called JIMEX joint military exercise. ये एक्सरसाइज जो है 2012 से रेगुलर हो रही है, वो बारी बारी से इंडिया और जापान में आयोजित किया। इस बार ये विशाखापत्तनम में आयोजित की गई थी। तो let us discuss in detail दोस्तों। JIMEX joint military exercise is conducted between India between the navies of India and Japan. This इसका जो है एक्रोनिम आप देखेंगे तो जे से जापान हो जाएगा, आई से इंडिया हो जाएगा, ठीक है ना। तो जीमेक्स मैरीटाइम एक्सरसाइज ये आप याद रखिएगा, ठीक है ना। It's seventh edition is being organised in the year 2023 which is will run tenth July, tenth July तक ये चलेगा। JIMEX joint military exercise is being held in the Visakhapatnam this year. Visakhapatnam में ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। INS Delhi missile destroyer INS Kamorta, anti submarine warfare का कॉर्वेटे कामोर्टा, और उसके बाद जो है वारफेयर कॉर्वेट जो है and P eight I aircraft are participating from the Indian Navy side in this joint military exercise. JIMEX joint military exercise started in year 2012, 2012 में इसको स्टार्ट किया गया था और बारी बारी से ये दोनों जगह आयोजित किया जा रहा है। इस बार ये विशाखापत्तनम में ऑर्गेनाइज किया गया है। जापान और इंडिया के बीच एक्सरसाइज कंडक्ट होती है। तो ये रही कंप्लीट इंफॉर्मेशन इससे। Let us discuss to the next information which is about the National Mineral Development Corporation, which is a very big and very great company of Indian PSUs, NMDC. It is India's uh, largest steel uh, ore production company और इसके साथ ही साथ वर्ल्ड में भी ये टॉप सिक्स में अपना प्लेस रखती है। Let us discuss in detail दोस्तों। Uh, in July 2023, National Mineral Development Corporation, it has been honored with two awards at the Business Excellence Award 2023. NMDC has conferred with the National Mineral Award and Employer uh, Brand of the Year Award. Business Excellence Award are presented by ASSOCHAM and National Mineral uh, Development Corporation is a Navratna company. It is uh, India's largest and world's sixth largest iron ore uh, producing company. तो ये आप याद रखेंगे, इंडिया की सबसे बड़ी आयरन ओर प्रोड्यूसिंग कंपनी है और विश्व की सिक्स्थ uh, सबसे बड़ी आयरन ओर प्रोडक्शन कंपनी है ये। Its headquarter is located in Hyderabad और इसका स्टार्टिंग कब हुआ था? 1958 में। पीएसयू है, भारत की सबसे बेस्ट पीएसयू में से एक है। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के किस पोस्ट पर आधव अर्जुन को अपॉइंट किया गया है। Let us discuss in detail Aadhav Arjun, person in news में ये काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। In July 2023, Aadhav Arjun has been elected as the new president of the Indian Basketball Federation. Aadhav Arjun is currently the president of Tamil Nadu Basketball Association. Aadhav Arjun will replace the Govindarajan Govindaraj on this post. The Indian Basketball Federation was established in the year 1950. Headquarter कहाँ पर है इसका? न्यू दिल्ली में। बास्केटबॉल फेडरेशन के नए जो है चेयरमैन होंगे, इनका नाम नए प्रेसिडेंट होंगे वो आधव अर्जुन होंगे। चलिए next, I All India Football Federation annual football award जो है, इसमें आपने देखा कल्याण, सुमन कल्याण है मेरे ख्याल से ये, और ली, लियोंगे इनका नाम है, जो इन दोनों को दिया गया है बेस्ट मेल और बेस्ट फीमेल का। Let us discuss in detail दोस्तों। In July 2023 the All India Football Federation announced the annual football awards. Indian football team's midfielder Lalian, Lalian जो है आप याद रखेंगे, या ललियान जुआला चांग Changte, Lalian Juala Changte has been selected as the male football footballer of the year. Lalian Juala Changte uh, is the second player from the Mizoram to be named as the main footballer of the uh, men's footballer of the year. Um, All India Football Federation has named Manisha Kalyan, sorry Manisha Kalyan इनका नाम है, आप याद रखिएगा इनका नाम Manisha Kalyan as the women footballer. ये कंसेक्यूटिवली सेकंड टाइम इनको मिल रहा है, ये ध्यान रखिएगा। Manisha Kalyan has been named the women's footballer for the year for the second time in a row, यानी कि ये पिछले साल भी 2022 में भी इनको women footballer of the year का नाम दिया गया था और इस बार भी दिया गया था। Former Indian player Clifford Miranda has been selected as the best male coach of the year. Priya Parthi Vallapil has been awarded as the best women coach. Men coach Miranda है और women coach जो है वो क्या है, Priya Parthi Valappil. All India Football Federation was established in the 1937, आजादी से पहले का ये काफी पुराना एसोसिएशन है। Presently its chairman is Kalyan Chaubey. Kalyan Chaubey is also was in news. आप आप याद रखेंगे कि this is the first person who is a player as a its chairman, तो ये भी आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, digital personal data protection bill. This is very important bill for your for sake of our country, for sake of our people's privacy. तो इसके बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। मेंस में भी आंसर का आपके लिए बन सकता था। 2019 में इसको पहले एक बार इंट्रोड्यूस किया था, फिर वापस ले लिया गया। अभी जो है कुछ इसमें सुधार करके फिर से इंट्रोड्यूस करने की बात हुई है। The Union Cabinet has approved the Digital Personal Data Protection Bill in July 2023. This will be the Will be introduced in the parliament in the upcoming monsoon session. The central government has raised the issue of personal data in parliament. In December 2019, the protection bill was introduced, but it was withdrawn. अभी क्या हुआ है कि इसको विड्रॉन कर दिया गया था 2019 में प्रोड्यूस करके भी। This data protection will be lay down the digital rights and duties of the citizens and regulate data related crimes. Data related crimes के साथ ही साथ जो बिग डेटा का मैनेजमेंट अभी आएगा, जो बड़ी सारी जाइंट कंपनियां हैं जैसे कि मेटा, ट्विटर है, यूट्यूब है, गूगल है, ये सारे हमारे डेटा के साथ बहुत सारा जो है छेड़छाड़ करते हैं, तो उनके लिए ये काफी सटीक रहेगा कि उनको कंट्रोल किया जाए। The bill process proposes to impose a fine up to 250 crore on entities for each instances of violation of rules. तो ये बहुत ही बड़ा एक डिसीजन होगा in security of the personal protection of people, personal data protection of people. The first principle uh, uh, of the proposed bill is that the use of personal data by organizations should be lawful, fair and transparent to the individuals concerned. यानी कि लोगों के कंसर्न को देखते हुए इसको जो है क्या करना चाहिए, जो डेटा है, डेटा का यूज जो है वो या तो पर्सन की जो है आ, मर्जी से या उनकी आ, उनके उनसे पूछकर उनसे आ, ये डेटा यूज किया जाए, और अगर यूज किया जाए तो there should be a law fair and transparent to the individual concern. ये आपको ध्यान में रखना है, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का। और लास्ट टॉपिक है दोस्तों आज का, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। It is a very great scheme for the insurance, health insurance for the for the people of India, and it is a very it is a very big leap in the field of the insurance, health insurance of people. तो हेल्थ इंश्योरेंस आपको पता है कि it is a very big concern for the poor people to invest in health. Health और एजुकेशन दो ऐसे फील्ड हैं जिसमें जो है इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम जो है एक व्यक्ति का जाता है, और अगर उसको सरकार अपने ऊपर ले लेती है तो ये बहुत एक बड़ा हमारे जो है बर्डन जो है हट जाता है। तो गरीबी को समाप्त करने में, एसडीजी गोल्स को हमें टारगेट को अचीव करने में बहुत ही फायदेमंद होगा प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। अब ये चर्चा में क्या हुआ, it is in news in July 2023 the Gujarat government has double the amount of the scheme. That means now the beneficiary will be able to get a treatment facility up to 10 lakh. That was uh, that was uh, 5 lakhs in other states, and scheme uh, It in this scheme a provision has been made for free medical treatment up to 5 lakhs annually each selected family. तो आपको पता है कि 5 लाख था, गुजरात सरकार ने इसको क्या कर दिया है, जुलाई 2023 में 10 लाख बढ़ा करके कर दिया है। It is a very big step और that is why this scheme is news, और इसीलिए हमें इसको फिर से देख लेना चाहिए। ये 2018 में लॉन्च हुई थी और इसका नाम जो है प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना भी है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना इज नेम्ड ऑल्सो प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना। तो आपको आयुष्मान भारत योजना जो है, this facility will be available in government and eligible private hospital that was nominated in the list of beneficiaries health insurance. तो ये आपको याद रखना है कि ये सब कुछ रहा आज की करंट अफेयर्स की क्लास। दोस्तों कुछ हमारे और भी प्रोग्राम्स हैं दैट यू कैन ज्वाइन, और ये आप ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही चीप और सस्ते रेट में। अभी जो है अट्ठाईस सौ तिहत्तर मात्र देना है आपको। वन पॉइंट फाइव ईयर के लिए आप आर ओ आर ओ की कंप्लीट तैयारी यहाँ से करेंगे। हिंदी एसे जीएस सब कुछ यहाँ पर कराया जाएगा। साथ ही दोस्तों हमारा अन्य कार्यक्रम है, अन्य कार्यक्रम में मेंस का है, क्रैश कोर्स चल रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे जो है वीकली एसे राइटिंग की क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, Sarthak test series daily answer writing join कर सकते हैं, साथ ही हमारा फाउंडेशन बैच ज्वाइन सकते हैं। This is all from today. मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए uh, धन्यवाद। uh, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।